धनवाद के जरिया थानक शेत्र के बन्याहिर के हनुवान गड़ी के रहने वाले पुर्शोत्तम चवहान का शव दामोदर नदी से बरामत किया गया बताया जाता है कि मंगलवार की सुबा पुर्शोत्तम डिगवाडी की रहने वाले कुछ युवतियों को लेकर वोकारों के अमलाबाद स्थेत दामोदर नदी के धोवी घाट पर गया था और उसके बाद सूचना मिली कि पुर्शोत्तम डूब गया है सूचना मिलते ही परिवार के लोग आनन फानन में अमलाबाद धोवी घाट महुचे मगर कोई सुराग नहीं मिला बाद में अमलाबाद ओपी में पुर्शोत्तम के पिता ने लिखित शिकायत दर्ज कराई और उसके बाद पुर्शोत्तम का शव मिला घटना के संबन्द में मिर्तक के परिजनों का कहना है कि ये हाथसा नहीं बलकि साजीश के तहत पुर्शोत्तम की हत्या की गई है क्योंकि पुर्शोत्तम का चपल और उसकी टी-शट घटना स्तल से काफी दूर मिली है पुलिस इसकी गहनता से जांच कर रही है मेरा घर पहुंचाया एक लड़का तीन लड़की जो था उसमें एक लड़की गया था दो लड़की ने किया था लड़की टिगवा डिका है जो कि अपने दोस्तों के साथ ही यहां आमलाबाद आया हुगा दोस्त नहीं लड़की दोस्त भी उसको दोस्त ही बोल रहा है वो लो उसके संग आया था अब यहां पर क्या घटना होई है मैं अभी अभी आया हूं मुझे ग्यात हुआ कि वो लड़का यह कुछ लोग कर रहे हैं कि डूब गया है अभी इसमें तो बहुत सस्पेंसव मामला क्या है अब तो पुलिस चानविन कर रही है कि खोज अभी नभी जारी है अभी तक है जे लासन का फत्र नहीं चल पाया है उसी के प्रियास में लगे हुए जा रहे हैं फिर पुना नदी में अरोब लगा रहे हैं कि कई घंटे हो गए परसासन द्वार अभी तो गोता खोर ठीका तीन लड़की हैं अपने साथ आई है किस कोई थोड़े हैं तिनों तो और मावाले खेल लड़की न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आप हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं बने रहे लगाता.in के साथ झाल